नमस्कार दोस्तों, climatology की श्रृंखला को आगे बढ़ाएंगे और आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं वर्षा के प्रकार के बारे में। इससे पहले की वीडियो में हमने बताया था कि जो वृष्टि होती है उसके कौन-कौन से प्रकार होते हैं, उसी में एक प्रकार है वर्षा। इसके पहले की वीडियो में हमने बताया था और इस वीडियो में बात करेंगे वर्षा के प्रकार के बारे में। लेकिन उससे पहले हम देख लेते हैं आखिर वर्षा क्या होती है। तो हम बात करेंगे पानी की बूंदें जो जलवाष्प से संघनित होती हैं और गुरुत्वाकर्षण के कारण पृथ्वी पर गिरती हैं, उनको हम लोग क्या बोलते हैं, वर्षा बोलते हैं। वर्षा की बूंदें आप लोग जानते हैं। तो ये प्रक्रिया होती कैसे उसके बारे में बताएंगे, उसके बाद हम इसके प्रकारों के बारे में बताएंगे। हालांकि इस बारे में पिछली वीडियो में चर्चा कर चुका हूं, लेकिन मैं फिर भी इस बारे में बता देता हूं। देखिए, सबसे पहले होता है जलवाष्प। जलवाष्प क्या होती है? जलवाष्प जब ठंडी होती है तो जलवाष्प का क्या होता है, संघनन होता है। संघनन के बाद में क्या होता है, वो जलकण पैदा होता है। संघनन होकर के छोटी छोटी बूंदें पैदा होती हैं और वो जलकण जो पैदा होते हैं वो धूल कण के आर्द्रताग्राही नाभिक के ऊपर क्या होते हैं, एकत्रित हो जाते हैं। जो आर्द्रताग्राही नाभिक मतलब धूल के कणों के ऊपर वो बूंदें इकट्ठा होकर के वो बूंदें उसके ऊपर इकट्ठा हो जाती हैं और आर्द्रताग्राही जो नाभिक होता है इसको हाइग्रोस्कोपिक न्यूक्लाई बोलते हैं, उनके ऊपर क्या होती है, इकट्ठा हो जाती है और उससे क्या बनते हैं, मेघ शिखर या क्लाउड क्लाउड ड्रॉपलेट्स बनते हैं। तो क्लाउड ड्रॉपलेट्स जो होते हैं वो किससे बनते हैं, वो बनते हैं आर्द्रताग्राही नाभिक से बनते हैं। तो आखिर जलकण जो होते हैं वो आर्द्रताग्राही नाभिक जो हाइग्रोस्कोपिक न्यूक्लाई है उसके ऊपर इकट्ठा हो जाते हैं, उससे मेघ शिखर या क्लाउड ड्रॉपलेट्स बनते हैं। ड्रॉपलेट्स छोटी छोटी बूंदों के रूप में बन जाते हैं और ये जब मेघ शिखर जो काफ़ी ज़्यादा बड़े, जब काफ़ी ज़्यादा मिल करके क्या बनाते हैं, बादल बनाते हैं और बादल में जल की मात्रा अधिक होने से वर्षा शुरू हो जाती है। तो ये मैंने पिछली वीडियो में इसके बारे में बताया था। आपको बता दें कि बारिश होने के लिए धूल कण होना बहुत ज़रूरी है। वातावरण में धूल कण नहीं होंगे तो बारिश नहीं होगी, क्योंकि उन्हीं धूल कणों के ऊपर ही जो जल कण होते हैं उन्हीं के ऊपर इकट्ठा होकर के क्या होते हैं, जो मेघ शिखर बनाते हैं, आर्द्रताग्राही नाभिक के ऊपर ही वो इकट्ठा होकर के क्लाउड ड्रॉपलेट्स बनाते हैं। तो इसको याद रखिएगा, ये प्रोसेस है। लेकिन अब हम आते हैं, बात करते हैं कि आखिर जो वर्षा होती है वो कितने प्रकार की होती है। तो सबसे पहले बात करेंगे संवहनी वर्षा, कन्वेक्शनल rainfall क्या होती है उसके बारे में देखेंगे। तो आपको बता दें कि जब कोई गर्म भूतल, जब कोई भूतल मतलब कि पृथ्वी की सतह, सरफेस एरिया जब काफ़ी ज़्यादा गर्म हो जाता है तो गर्म होने की वजह से क्या होता है, वहाँ से कन्वेक्शनल करंट ऊपर उठने लगती है। हवा के साथ में क्या होती है, कन्वेक्शनल करंट ऊपर उठने लगती है। कन्वेक्शनल करंट में आपको बता दें संवहनी तरंग होती है, वो ऊपर हवा गर्म होकर ऊपर उठती है। हवा जब गर्म होकर के ऊपर उठती है तो उसमें जो नमी की मात्रा रहती है तो उससे जब ऊपर जागने के बाद में वो हवा जब होती है वो ठंडी हो जाती है। ठंडी होने के बाद में उसका जब हवा ऊपर जा कर के ठंडी हो जाएगी तो उससे क्या होगी, बारिश होती है। तो याद रखिएगा। तो इसमें देखिए दो तरीके से आप इसको याद रख सकते हैं। सबसे पहले ये बात याद रखिए, गर्म जब भूतल जो होता है वो गर्म हो जाता है तो सामान्य तरंगें ऊपर उठती हैं, हवा गर्म होकर ऊपर उठती है, ऊपर होने के बाद हवा ठंडी हो जाती है और इससे क्या होती है, बारिश होती है। इसको हम लोग बोलते हैं संवहनी वर्षा। इसको याद रखिएगा, संवहनी वर्षा।
गर्म, भूतल गर्म हुआ, भूतल गर्म हुआ तो हवा भी गर्म हो गई, हवा गर्म होगी। भूतल गर्म कब होगा? जब सूरज की सीधी किरणें पड़ रही होंगी तो ऐसी स्थिति बनेगी, कन्वेक्शनल करंट उठती है। जैसे आप गर्मियों के महीने में आप जान रहे हैं कि उत्तर भारत से कन्वेक्शनल करंट ऊपर उठना शुरू हो जाती है। तो देखेंगे पर्वतीय वर्षा, ओरोग्राफिक Rainfall क्या होता है उसके बारे में देखेंगे। मान लीजिए किसी तटीय क्षेत्र में कोई पर्वत है, वहाँ से क्या होगी कि हवा जो होगी गर्म हवा आएगी, वो गर्म हवा उसमें नमी भी है, नमी की मात्रा भी गर्म हवा में, वो जब पहाड़ पर या पर्वत के पास में आएगी तो उस पर्वत के सहारे ऊपर चढ़ने लगेगी, ऊपर जाएगी तो ऊपर जाने पर उसका टेम्परेचर क्या होगा, जो गर्म थी वो हवा जो होगी गर्म होकर ठंडी होने लगेगी, ठंडी हो जाएगी तो उसका एक तरीके से कह सकते हैं जो सापेक्षिक आर्द्रता है वो सापेक्षिक आर्द्रता बढ़ने लगेगी। जब सापेक्षिक आर्द्रता बढ़ जाएगी तो सापेक्षिक आर्द्रता जब ठंडी होती है तो सापेक्षिक आर्द्रता बढ़ती है और वो जाने के बाद में पर्वत के सहारे ऊपर जाएगी और उससे क्या होगी, बारिश शुरू होएगी। जैसे पश्चिमी घाट वगैरह में ऐसी बारिश होती है। तो पर्वतीय वर्षा में गर्म आर्द्र वायु जो होती है वो ऊपर की ओर जाती है और ऊपर की ओर जाने के बाद में वो ऊपर जैसे चढ़ेगी तो जैसे ही ऊपर जाएगी तो वो ठंडी हो जाएगी। ठंडी होने के बाद में जैसे सापेक्षिक आर्द्रता जैसे ही बढ़ेगी और हंड्रेड परसेंट पहुंचेगी, बारिश होना शुरू हो जाएगी। तो एक तरफ क्या होगी, इसके पर्वत के एक तरफ बारिश होती है और इसके दूसरे किनारे पर क्या होता है कि बारिश ना होने की वजह से रेन शैडो एरिया बन जाता है, क्योंकि इसी तरफ बारिश होती है दूसरी तरफ बारिश नहीं होती, तो पर्वत की दूसरी तरफ की ढलान जो होती है वो रेन शैडो एरिया बन जाता है। जैसे आप पश्चिमी घाट का जब आप पूर्वी हिस्सा लेंगे तो वहाँ पर बारिश उसकी तुलना में कम होती है, तो ये रेन शैडो एरिया बन जाता है, इसको वृष्टि छाया प्रदेश भी कहते हैं। तो याद रखिएगा ये होती है पर्वतीय वर्षा, ओरोग्राफिक Rainfall कहते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे चक्रवाती वर्षा। चक्रवाती वर्षा क्या होती है, या इसको हम लोग बोलते हैं वाताग्री वर्षा, साइक्लोन या फ्रंटल Rainfall बोलते हैं। आगे वाले आने वाले वीडियो में जब हम बात करेंगे तो फ्रंट के बारे में, अर्थात जो वाताग्र हैं उनके बारे में बताएंगे, तो आपको और अच्छे से चीज़ें समझ में आ जाएंगी। तो आइए देखते हैं। तो मान लीजिए जैसे एक दो हवाएं जा रही हैं, एक गर्म हवा है एक ठंडी हवा है, जैसे हम बात कर लेते हैं। मेरे पास दो मार्कर हैं, एक ब्लू है और एक क्या है, एक है ब्लैक है। तो मान लीजिए दो यहाँ पर इस तरीके से ये क्या होंगे आपस में आएंगे, जिसमें से जैसे मान लीजिए ये गर्म है ये ठंडा है, तो जो गर्म होगा ये क्या होगा, जैसे आपस में टकराएंगे तो गर्म ऊपर उठ जाएगा, गर्म क्या होगा ऊपर उठ जाएगा, गर्म क्या होगा ऊपर उठ जाएगा। और इन दोनों लो इन दोनों की जो बाउंड्री लाइन होगी, मतलब कि जो इसकी और इस मार्कर की जो बाउंड्री होगी जिसके सहारे ऊपर उठ रहे हैं, उसी को हम लोग वाताग्र कहते हैं। क्या बोलते हैं, वाताग्र। गर्म हवा जो होगी वो ऊपर उठ जाएगी क्योंकि गर्म हवा हल्की होती है ऊपर चली जाती है। कभी भी चक्रवातों में आप बताएंगे आगे चल करके, जैसे ही कभी भी ऐसी सिचुएशन बनेगी तो हमेशा गर्म ऊपर ठंडा नीचे ही रहेगा। तो क्या होगी, जैसे यहाँ से आएगी गर्म ऊपर उठ जाएगी ठंडी नीचे आ जाएगी, और जैसे ठंडी नीचे आएगी गर्म ऊपर जाएगी, गर्म ऊपर जाने के बाद में वो ऐसी कंडीशन बनेगी जैसे वो ऊपर जाएगी बस वो ठंडी होने लग जाएगी, और जैसे ही वो ठंडी होने लग जाएगी बस उसकी सापेक्षिक आर्द्रता बढ़ जाएगी और वो उससे क्या होगी, बारिश होना शुरू हो जाएगी। ये इसमें दर्शाया गया है।
दो हवाएं हैं, दोनों आपस में आती हैं, गर्म है ठंडी हवा, दोनों आपस में टकराई, टकराने के बाद में कंडीशन ऐसी बनेगी, जो हवा गर्म होगी वो ऊपर उठ जाएगी, ठंडी हवा नीचे आएगी। गर्म हवा जैसे ऊपर जाती है, ऊपर जाने के बाद वो गर्म हवा भी ठंडी हो जाती है, और जब गर्म हवा ठंडी हो जाती है तो स्थिति ऐसी बनती है कि ये गर्म हवा जब ऊपर चली जाएगी तो अस्थिर होकर के ठंडी हो जाएगी, और जैसे गर्म हवा ठंडी होगी सापेक्षिक आर्द्रता बढ़ेगी, सापेक्षिक आर्द्रता बढ़ेगी, बारिश होना शुरू हो जाएगी। तो गर्म और ठंडी हवा, इसकी जो बाउंड्री लाइन है, ये जो रेड कलर की लाइन मैंने बनाई, इसको हम लोग बोलते हैं वाताग्र। इसके प्रकार भी होते हैं, अभी हम आगे चल करके वीडियो में जब हम बताएंगे तो वाताग्र के प्रकारों के बारे में बताएंगे कि कौन-कौन से वाताग्र होते हैं। तो चक्रवाती वर्षा में गर्म और ठंडी हवा होती है, गर्म हवा और ठंडी हवा, गर्म हवा क्या होती है ऊपर चली जाती है, ठंडी हवा नीचे रह जाती है, और उसकी वजह से होता यही है कि गर्म और ठंडे की वजह से जब जो गर्म हवा जब ऊपर चली जाती है तो उसका सापेक्षिक आर्द्रता रिलेटिव ह्यूमिडिटी क्या होती है वो कम हो जाती है, अधिक हो जाती है। रिलेटिव ह्यूमिडिटी जैसे ही अधिक होती है हंड्रेड परसेंट पहुँचती है, बारिश होना शुरू हो जाती है। तो ये खास करके ये कंडीशन शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवातों में हमें देखने को मिलता है, खास करके शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात में, याद रखिएगा शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवातों में हमें ये चक्रवाती वर्षा हमें देखने को मिलती है। तो ये हो गई बातें जो मैंने चक्रवात से रिलेटेड आपको बताई हैं। ये चक्रवात आगे चल करके चक्रवात में भी ये बातें आपको देखने को मिलेंगी, वाताग्र के बारे में बताएंगे और चक्रवात का हम स्पेशल वीडियो तो बनाएंगे, शीत शीतोष्ण कटिबंधीय, उष्ण कटिबंधीय अलग अलग प्रकार के, और प्रति चक्रवात के एंटी साइक्लोन के बारे में भी बताएंगे। तो संवहनी वर्षा मेरे संवहनी वर्षा के बारे में मैंने बताया, और मैंने बताया पर्वतीय वर्षा के बारे में, और चक्रवाती या वाताग्री वर्षा के बारे में बताया, और वर्षा कैसे होती है इसके बारे में बताया। तो इन सबको आप एक साथ आप पढ़िएगा तो आपको अच्छे समझ में आ जाएगा। तो इन सबको आप पढ़ेंगे तो वर्षा से रिलेटेड अगर जो कोई टॉपिक आता है बारिश से रिलेटेड तो आप लोग अच्छे से कर लेंगे। और इसमें अगर जो आपको लिखने के लिए भी आ जाए वर्षा के प्रकारों के बारे में तो आप बता ले जाएंगे। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो छोटा है लेकिन काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, वर्षा से रिलेटेड है। तो आज के लिए इतना ही। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।